Hello friends, welcome to S2 economic classes. तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं theory of factor pricing के बारे में या theory of distribution के बारे में। तो इसमें हमारी एक मेन सबसे इंपॉर्टेंट थ्योरी आती है marginal productivity theory of distribution. तो ये थ्योरी सबसे पहले दी थी टी एच वॉन थुनेन ने 1826 में। उसके बाद बहुत सारे इकोनॉमिक्स आए जैसे मेंजर, एजवर्थ और वॉलरस, तो इन्होंने भी इस थ्योरी को एक्सप्लेन किया था। और ये थ्योरी मेनली यही बताती है हमें कि हमें जो है वो हमारे फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन के अकॉर्डिंग ही जो है या उनकी जो है मार्जिनल प्रोडक्टिविटी के अकॉर्डिंग ही उन्हें रिवॉर्ड दिया जाता है। ठीक है कि हमारे जो है फैक्टर प्राइस अगर होंगे तो वो किस पे डिपेंड करेंगे कि उनकी मार्जिनल प्रोडक्टिविटी क्या होगी। तो ये थ्योरी हमें सिंपली यही बताती है कि हमारे फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन की जो मार्जिनल जो है प्रोडक्टिविटी होगी उसके अकॉर्डिंग ही उसको जो है रिवॉर्ड दे दिए जाते हैं। ठीक है, जैसे कि हमारे लेबर हैं तो लेबर को क्या है कि जहाँ पे उनकी मार्जिनल फिजिकल प्रोडक्टिविटी कितनी है उसके अकॉर्डिंग क्या दे दिया जाएगा, उसके अकॉर्डिंग उनको उनकी वेज दे दी जाएँगी, उनकी वेज कितनी है वो दे दिया। तो ये यहाँ पे यही होगा कि उनको उनके अकॉर्डिंग ही उनकी मार्जिनल प्रोडक्टिविटी के अकॉर्डिंग ही जो है यहाँ पे रिवॉर्ड दे दिए जाएँगे। अब इससे पहले जब ये थ्योरी हम कर रहे हैं तो हमें M P P, M R P इन सब के बारे में पता होना चाहिए, VMP, तो इन सभी जो है सिंपल टर्म के बारे में पता होना चाहिए। और इन टर्म के पे हमने स्पेशल एक वीडियो बना रखी है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ जाके आप पहले ये वीडियो देखिए, क्योंकि जब तक ये टर्म्स आपको क्लियर नहीं होंगी तो ये थ्योरी आपको समझ में नहीं आएगी। ठीक है, तो अब चलिए अब नेक्स्ट आगे बात करते हैं हम इनकी एजम्पशन की। तो देखिए कोई भी थ्योरी आती है उसकी मेन एजम्पशंस तो उसमें होती हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट हमारी एजम्पशन है कि perfect competition in product market and factor market, कि यहाँ पे हमारा प्रोडक्ट मार्केट और फैक्टर मार्केट दो होंगे और दोनों में क्या होगा कि दोनों में ही परफेक्ट कंपटीशन की सिचुएशन होती है। ठीक है, अब परफेक्ट कंपटीशन क्या होता है इसको भी जानना बहुत ज़रूरी है। तो परफेक्ट कंपटीशन में क्या होता है कि हमारी जो है प्राइस और हमारे ए आर एम आर सभी इक्वल होते हैं। ठीक है, प्राइस, ए आर, एम आर, तो ये तीनों चीज़ हमारी क्या होती है परफेक्ट कंपटीशन में इक्वल होती हैं। तो जो प्रोडक्ट मार्केट होता है इसकी एजम्पशन होगी कि हमारा जो ए आर है वो हमारे एम आर के इक्वल होगा, और दूसरी कंडीशन यहाँ होगी कि MRP जो है वो हमारे होगा VMP के इक्वल। ठीक है, ये मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्टिविटी है और ये हमारी value of marginal physical productivity है। तो ये दोनों इक्वल होंगे और इसके अलावा ए आर एम आर दोनों इक्वल होंगे। तो ये हमारी जो प्रोडक्ट मार्केट है उसकी मेन एजम्पशन है। अब इसके बाद इसमें आता है फैक्टर मार्केट। तो इसमें हमारी जो परफेक्ट कंपटीशन की जो मेन चीज़ें हैं वो क्या होती हैं, तो यहाँ पे दो चीज़ें होती हैं। एक तो होमोजीनिटी होती है, ठीक है, कि जो गुड्स हैं वो होमोजीनियस होंगी, और इसके अलावा दूसरी यहाँ पे होगी कि यहाँ पे परफेक्ट मोबिलिटी मिलेगी, ठीक है। परफेक्ट मोबिलिटी का मतलब है कि ये आसानी से किसी भी जो फैक्टर होते हैं उसको इधर से उधर ले जा सकते हैं, कहीं से ला सकते हैं, ले जा सकते हैं। तो परफेक्ट मोबिलिटी और होमोजिनिटी यानी कि सेम जो है प्रोडक्ट इनके यहाँ पे होंगे। तो ये दो एजम्पशन हमारी मेनली फैक्टर मार्केट में पाई जाती हैं, ठीक है। तो ये हमें पता लग गया परफेक्ट कंपटीशन में होंगे हमारे प्रोडक्ट मार्केट और फैक्टर मार्केट दोनों ही। फिर सेकंड हमारी एजम्पशन आती है कि variable proportion type production function, कि जो हमारी प्रोडक्शन फंक्शन होगा वो वेरिएबल फैक्टर यानी कि वेरिएबल प्रोपोर्शन में होगा, कि अगर हमारी जो है वेरिएबल फैक्टर में चेंज आता है, ठीक है, वेरिएबल फैक्टर होता है एक परिवर्तनशील साधन, कि जब एक परिवर्तनशील साधन में चेंज आता है वो कम या ज़्यादा होता है तो उसकी वजह से हमारे प्रोडक्शन में भी कम या कमी या फिर जो है वृद्धि हो जाएगी, ठीक है, उसमें भी वो भी कम या ज़्यादा हो सकता है। अगर हमने फैक्टर को इंक्रीज़ कर दिया तो यहाँ पे प्रोडक्शन भी इंक्रीज़ हो जाएगा, अगर फैक्टर को डिक्रीज़ कर दिया तो प्रोडक्शन भी डिक्रीज़ हो जाएगा। तो हमारी जो वेरिएबल प्रोपोर्शन होता है वो इसी को बताता है कि हमारी जो प्रोडक्शन फंक्शन है वो वेरिएबल प्रोपोर्शन की टाइप की होगी। फिर थर्ड हमारी होती है पॉसिबिलिटी फॉर फैक्टर सब्सटीट्यूशन, ठीक है, कि जो यहाँ पे फैक्टर होंगे हम उनको सब्सटीट्यूट कर सकते हैं, एक यानी कि लेबर की जगह कैपिटल का यूज कर सकते हैं और कैपिटल की जगह पे हम लेबर का यूज कर सकते हैं। तो एक दूसरे की जगह इनका यूज किया जा सकता है, यानी कि जो हमारे फैक्टर हैं वो यहाँ पे सब्सटीट्यूशन जो है हम उनका कर सकते हैं। फिर फोर्थ है हमारी डिविजिबल फैक्टर, कि यानी कि जो फैक्टर यहाँ पे हैं उनको हम डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है, अच्छे से छोटी-छोटी जो यूनिट्स होती हैं उनमें डिवाइड उनको इजीली हम कर सकते हैं। फिर मैक्सिमम प्रॉफिट, कि यहाँ पे जो मेन मोटिव होगा वो ये होगा कि हम मैक्सिमम प्रॉफिट जो है वो अर्न कर रहे हों। फिर है हमारा फुल एम्प्लॉयमेंट, कि यहाँ पे फुल एम्प्लॉयमेंट की सिचुएशन होनी चाहिए। फिर उसके बाद state of technology remain constant, यानी कि जो हमारी टेक्नोलॉजी है वो यहाँ पे स्थिर होगी, कांस्टेंट होगी। उसके बाद है वन वेरिएबल इनपुट, कि यहाँ पे जो है कि केवल एक ही साधन जो होगा, एक ही जो फैक्टर है उसको ही हम चेंज कर सकते हैं, एक ही फैक्टर को चेंज कर सकते हैं। जैसे हमने कहा था कि लेबर की जगह कैपिटल का यूज कर सकते हैं, तो कैपिटल की जगह लेबर का, तो यानी कि या लेबर यहाँ पे वेरिएबल फैक्टर हो सकता है या कैपिटल वेरिएबल फैक्टर हो सकता है, तो एक ही जो है यहाँ पे फैक्टर जो है वो वेरिएबल होगा। तो ये थी इनकी मेन अजम्पशन। अब इसके बाद बात कर लेते हैं हम, अ, सिंपल इस थ्योरी की। तो थ्योरी की जो एक्सप्लेनेशन होती है वो यहाँ पे दो टाइप से की हुई है। एक हमने इंडस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से की है और एक हमने फर्म्स के पॉइंट ऑफ व्यू से की है। तो एक हमारी इंडस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से, एक फर्म्स के। तो यहाँ पे चलिए पहले इंडस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से कर लेते हैं। तो इंडस्ट्री देखिए, पहले ही हमने बोला था कि यहाँ पे जो कंडीशन होगी वो परफेक्ट कंपटीशन की है कि फैक्टर मार्केट है तो भी परफेक्ट कंपटीशन है, अगर हमारा यहाँ पे प्रोडक्ट मार्केट है तो भी परफेक्ट कंपटीशन की ही सिचुएशन होती है। तो यहाँ पे क्या होगा कि हमारे जो प्राइस होंगे, price of each factor of production is determined by the equality of demand and supply. तो एक किसी भी जो है इंडस्ट्री में जब भी हम प्राइस डिसाइड करते हैं तो वो कहाँ करते हैं, जहाँ पे उसकी डिमांड जो है उसकी सप्लाई के इक्वल होती है, वहीं पे प्राइस डिटरमाइन करते हैं। तो यहाँ भी यही सिचुएशन होगी कि हम प्राइस को वहीं डिटरमाइन करेंगे जहाँ पे हमारी जो है डिमांड और सप्लाई जो है इंडस्ट्री की, ठीक है, इंडस्ट्री की डिमांड और सप्लाई दोनों इक्वल होते हैं। तो अब इंडस्ट्री की जो डिमांड और सप्लाई होते हैं उसमें यहाँ पे हमारे जो डिमांड कर्व आते हैं वो कैसे होते हैं। अब देखिए जो इंडस्ट्री होती है वो बहुत सारी फर्मों के मिलने के बाद एक इंडस्ट्री बनती है, ठीक है। आपको पता है कि कई सारी फर्म होंगी, ए बी ए बी सी, मान लीजिए तीन फर्म है, तो इन तीनों फर्मों के जो है मिलने से एक पूरी इंडस्ट्री बन जाती है, ठीक है। तो जब इन तीनों के मिलने से इंडस्ट्री बनती है तो इन तीनों के डिमांड कर्व से ही हमारे जो है इंडस्ट्री का डिमांड कर्व निकल के आएगा, ठीक है। तीनों के डिमांड कर्व से इंडस्ट्री का डिमांड कर्व जो है वो हमारा निकल के आता है। और इसके अलावा जो हमारी यहाँ पे सप्लाई होती है कि जो यहाँ पे हमारी सप्लाई होगी वो इसमें कांस्टेंट मानी जाती है, ठीक है, कांस्टेंट होती है। तो फैक्टर प्राइस जो है उसकी डिमांड से ही डिसाइड होगा। अब जब ये कांस्टेंट है तो डिमांड हमारी ये यहाँ पे चेंज हो सकती है, तो इस डिमांड के अकॉर्डिंग ही जो है हमारे यहाँ पे प्राइस में चेंजेज आते हैं। अब इसके अलावा हमने बात की थी कि हमारी जो मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्टिविटी है उसके अकॉर्डिंग हमारे प्राइस डिसाइड होंगे। तो ये जो मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्टिविटी है ये क्या रहेगी, ठीक है, ये चीज़ भी जो है हमारी जो है डिमांड को इफ़ेक्ट करती है। ये या हम कह सकते हैं कि ये हमारा जो MRP होता है यह ये भी हमारे यहाँ पे डिमांड कर्व का जो है वो काम कर रहा होता है, ठीक है। तो लेबर की हमारी मान लीजिए लेबर वेरिएबल फैक्टर है, तो लेबर की MRP ये हमारे डिमांड को डिसाइड करवा सकती है, या फर्म्स की जो डिमांड कर्व होती है वो हमारी जो है यहाँ पे डिमांड कर्व को डिसाइड करवा सकती हैं, ठीक है। अब हम सिंपली इसमें डायग्राम से देख लेते हैं। देखिए ये एक फर्म है जिसमें हम उनकी MRP F ले ली ए फर्म की, फिर उसके बाद बी फर्म जो है ये डिमांड कर्व भी हम इसको बोल सकते हैं और MRP भी जो है बोल सकते हैं। तो ये बी फर्म की हमारी MRP है। अब देखिए जब ए और बी दोनों मिल जाएंगे तब जाके क्या बनेगी, तब जाके हमारी इंडस्ट्री जो है वो बन जाएगी, ठीक है, तब जाके हमारी इंडस्ट्री बन गई। तो अब इनके डिमांड कर्व को मिलाएँगे, उसकी वजह से हमारा क्या बन जाएगा, यहाँ पे इंडस्ट्री का डिमांड कर्व बन जाएगा। तो सिंपल हम यहाँ पहले डिमांड कर्व को ही ड्रॉ करते हैं। तो देखिए यहाँ पे जब ओ एल जो है पहले मात्रा इसकी होती है, ओ के इसकी होती है, तो ओ एल प्लस में ओ के जब ऐड कर दिया तो यहाँ पे हमारा आ गया ओ टी, ठीक है, ओ टी हमारी जो है डिमांड आ गया, यानी कि हमारे कह सकते हैं कि इंडस्ट्री के डिमांड का का एक पॉइंट हमारे पास आ गया। फिर उसके बाद प्राइस कम होते हैं तो प्राइस कम होने से डिमांड बढ़ जाती है, वो हो जाती है हमारी ओ एल वन, और ये यहाँ पे प्राइस कम होने से हो जाती है ओ के वन, ओ के वन होगी। तो जब ये दोनों चेंज हुए हैं तो हमारी जो इंडस्ट्री की डिमांड है वो भी चेंज हो जाएगी, तो ये ओ टी वन हो जाती है। तो यहाँ पे ओ टी वन हमारे जो है दूसरा पॉइंट आ गया। इन दोनों पॉइंट को मिलाने से हमारी जो है समीशन एम आर पी आ गई, ठीक है। जो समीशन एम आर पी है यही हमारा जो है डिमांड का होता है इंडस्ट्री का। तो सिंपली हमारे पास डिमांड का आ गया इंडस्ट्री का, जिसको हम एम आर पी भी लिख सकते हैं, समीशन एम आर पी भी लिख सकते हैं, या सिंपल जो है डिमांड का भी लिख सकते हैं। अब इसके बाद हम बात करते हैं इक्विलिब्रियम पॉइंट की। अब मेन तो हमने इक्विलिब्रियम पॉइंट पे ही आना था कि आखिरकार हमारी जो है फैक्टर प्राइस कहाँ डिसाइड होंगे, यही बात हमने करनी थी। अब जब स्टार्टिंग में बताया था कि जहाँ डिमांड सप्लाई को कट करेगी वहाँ पे हमारे फैक्टर प्राइस डिसाइड होंगे, तो हमारी डिमांड यहाँ पे आ गई जो हमने अभी निकाली थी पीछे एम आर पी, ठीक है, एम आर पी जो कि एक फर्म की थी, सॉरी एक इंडस्ट्री की थी, एम आर पी आ गई। तो इंडस्ट्री की एम आर पी आ गई। इसके अलावा हमें पता है कि हमारी जो सप्लाई है वो यहाँ पे कांस्टेंट है, ठीक है, सप्लाई कांस्टेंट है, तो सप्लाई यहाँ पे कांस्टेंट आई और ये है उसका जो है इंडस्ट्री का डिमांड का आया। जहाँ पे ये कट करेंगे वहाँ पे हमारा जो है इक्विलिब्रियम पॉइंट आ जाएगा और वहीं पे हमारी वेज या फिर कह सकते हैं हमारे जो फैक्टर प्राइस हैं वो डिटरमाइन हो जाएँगे। तो यही कंडीशन स्टार्टिंग में की थी कि जहाँ पे हमारा M R P is equal to हमारे जो है फैक्टर के प्राइस के होगा वहाँ पे हम इक्विलिब्रियम की सिचुएशन में हो जाएँगे, ठीक है। तो ये बात हमने की थी इक्विलिब्रियम की। तो यहाँ हमारे ई जो पॉइंट है इस पे हम इक्विलिब्रियम पॉइंट पे आ जाते हैं और यहाँ पे हमारी जो है या कह सकते हैं कि फैक्टर जो प्राइस है, फैक्टर प्राइस जो है उसका डिसीजन यहाँ पे ले लिया जाता है। तो ये था हमारा एक इंडस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब इसके बाद बात करते हैं हम एक फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए, अब जो फर्म होती है वो बहुत सारी होती हैं, ठीक है, परफेक्ट कंपटीशन है तो बहुत सारी फर्म होंगी। कोई भी जो सिंगल फर्म है वो यहाँ पे क्या कर सकती है कि एक अकेली फर्म जो है प्राइस को ऊपर या नीचे नहीं कर सकती है। एक फर्म, ओनली एक फर्म होगी तो वो इसको ऊपर या नीचे प्राइस को नहीं कर सकती है। वो यहाँ पे सिर्फ प्राइस टेकर होती है, प्राइस मेकर नहीं होती है, ठीक है। प्राइस को डिसाइड करने वाली नहीं होती, प्राइस को सिर्फ जो डिसाइड किया हुआ है उसको मानने वाली होती है। और जो पहले से प्राइस डिसाइड होते हैं वो जो मार्केट में डिसाइड होते हैं उनको ही मानती है, यानी मार्केट में जो डिमांड को सप्लाई को मिलते हैं वहीं पे इनके प्राइस क्या है वही डिसाइड हो जाते हैं और वही इनको मानने पड़ते हैं। अब इसके बाद जो है यहाँ पे जब ज़्यादा से ज़्यादा लेबर लगाए जाते हैं, ठीक है, जब फर्म्स के अंदर ये होता है, अब हमने यहाँ भी इक्विलिब्रियम की सिचुएशन निकालनी है तो इक्विलिब्रियम की सिचुएशन निकालनी है तो यहाँ पे ये कहते हैं कि जब हम ज़्यादा से ज़्यादा लेबर लगाएंगे, ठीक है, तो उसकी वजह से उनकी फिज़िकल प्रोडक्टिविटी कम हो जाएगी, ठीक है, कि लेबर जितने ज़्यादा लगाए उसकी वजह से हमारी मार्जिनल फिज़िकल प्रोडक्टिविटी जो है वो हमारी कम हो जाती है, ठीक है। ज़्यादा लेबर लगाने से मार्जिनल फिजिकल प्रोडक्टिविटी कम हो जाती है और अगर ये कम होती जाती है, ठीक है, अगर ये कम हो जाएगी तो उसकी वजह से क्या है कि इनका जो MRP होता है वो भी यहाँ पे कम हो जाएगा, MRP भी कम होगा, MMP भी कम होगी और MRP भी जो है कम होगी। और इस वजह से हमें जो है इक्विलिब्रियम वहाँ पे लेके आना पड़ेगा जहाँ पे हमारा MRP जो है हमारे FC या FP जो है फैक्टर कॉस्ट के इक्वल होगा। देखिए लेबर की बात की है तो हम सीधे यहाँ पे वेज का भी यूज कर सकते हैं कि जहाँ पे हमारा MRP जो है हमारी वेज रेट के इक्वल होगा तो वहाँ पे हम क्या होंगे, इक्विलिब्रियम की सिचुएशन में हो जाएंगे। तो मेनली फर्म में यही होता है कि जहाँ पे हमारी वेज रेट हमारे MRP के इक्वल होगी वहाँ पे हम जो है इक्विलिब्रियम की सिचुएशन में आ जाएंगे। अब इसको हम आपको एक टेबल से समझा देते हैं, सिंपल आपको समझ में आ जाएगा। तो देखिए यूनिट ऑफ फैक्टर है, हमने लेबर मान लीजिए यहाँ पे लिया हुआ है, लेबर हमारा एक वेरिएबल फैक्टर है, एक वेरिएबल फैक्टर की बात की है, एजम्पशन में कहा था। फिर हमारा MMP हमने लिया है, मार्जिनल फिजिकल प्रोडक्टिविटी, इसमें हमने बोला था कि ये लगातार कम होती रहेगी। देखिए दस आठ छः चार दो, तो ये लगातार क्या है, कम हो रही है। फिर उसके बाद हमने प्राइस लिया है, प्राइस हमने परफेक्ट कंपटीशन की सिचुएशन है तो A R is equal to M R यहाँ पे हमारा होगा। फिर उसके बाद MRP जो होता है, देखिए हमने परफेक्ट कंपटीशन में ये लिया था कि MRP जो हमारा होगा VMP के इक्वल होगा, ठीक है, और VMP हमारा निकलता है MMP into में MR, और MRP भी ऐसे निकलता है। तो ये हमारा जो है सिंपल यहाँ में MRP हम निकाल देंगे, यानी कि ये हमारा MPP है। MPP को जब हम यहाँ पे पी से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, एम एम पी को पी से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा ट्वेंटी एम आर पी जो है वो आ जाएगा। फिर उसके बाद फैक्टर प्राइस है, ये भी हमारे डिसाइड किए हुए हैं। अब कर लेते हैं हम इसको स्टार्टिंग से कि जब हमने लेबर की फर्स्ट यूनिट लगाई तो हमारा एम एम पी टेन था, और फिर फैक्टर प्राइस देखिए प्राइस जो है वो पहले से डिसाइड होते हैं, ये हमने बात की थी, तो ये प्राइस जो है सेम बने रहेंगे हमारे, हर बार दो ही प्राइस जो है वो बना रहेगा। तो जब टेन इंटू टू किया जाता है तो ये हमारा यहाँ पे ट्वेंटी आ जाता है एम आर पी, और फैक्टर प्राइस जबकि एट होता है। फिर उसके बाद सेकंड यूनिट लगाएंगे, एम एम पी कम हुई और ये हमारा आ गया सिक्सटीन। हमारी फैक्टर प्राइस हर बार सेम रहेगी, ठीक है। फिर उसके बाद थर्ड यूनिट लगाई, एम एम पी फिर कम हुई, छः हुई, और ये प्राइस से अगर मल्टीप्लाई किया तो ये ट्वेल्व आ गया। फिर यहाँ पे फोर्थ यूनिट लगाई, फिर से एम एम पी क्या होगी, पहले से कम हो गई, और यहाँ पे हमारी जो है आठ आ गया एम आर पी। अब देखिए यहाँ पे जहाँ पे हमने बात की थी कि जहाँ पे एम आर पी हमारे जो है फैक्टर प्राइस के इक्वल होगा तो वहाँ पे हम क्या होंगे, इक्विलिब्रियम की कंडीशन में होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे इक्विलिब्रियम की कंडीशन आ गई जहाँ पे हमारा एम एम पी जो है हमारे एम हमारे जो है फैक्टर प्राइस के इक्वल होता है, ठीक है। यहाँ पे क्या हुआ, M R P is equal to हमारे फैक्टर प्राइस, तो यहीं पे हम जो है इक्विलिब्रियम की कंडीशन में होंगे, यानी कि हम सिर्फ चार जो है यूनिट ही यहाँ पे लगाएंगे। और अगर इससे नीचे हम जाते हैं, मान लीजिए पाँच पे चले जाते हैं, तो उस टाइम क्या होगा कि हमें जो है सिर्फ चार, हमारा एम आर पी जो है वो चार होगा, तो एम आर पी चार होगा, यानी कि चार के जो रुपए हैं या कह लीजिए चार जो है इनकी यूनिट्स हैं उनकी हमें यहाँ पे लॉस होगा, क्योंकि ये आठ है और ये चार है, तो इस वजह से चार का लॉस होगा, तो लॉस तो हम उठाएंगे नहीं, तो इस वजह से इक्विलिब्रियम वहाँ होगा जहाँ पे हमारी एम आर पी हमारे फैक्टर प्राइस के इक्वल होती है। अब इसको सिंपली डायग्राम से देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये हमारा एम आर पी है और ये हमारी वेज रेट डिसाइड होगी। अभी हमने जो टेबल की है वो सेम है, पहली इकाई थी तो बीस एम आर पी थी, फिर हमारी जो है दो यूनिट पे हमारी सोलह थी, फिर तीन पे हमारी बारह थी और चार पे हमारी आठ थी, ठीक है। और तो यहाँ पे चार पे आठ थी, तो यहाँ हमारी एम आर पी हमारे जो है मार्जिनल जो है फैक्टर कॉस्ट के इक्वल हो जाती है और हम इसी पॉइंट पे इक्विलिब्रियम की कंडीशन में ई पॉइंट पे होते हैं, ठीक है। इससे नीचे अगर जाते हैं तो उस टाइम क्या है, हमें चार यूनिट्स का जो है वो लॉस होगा, इस वजह से हम जो है इस इक्विलिब्रियम कंडीशन पे ही अपनी जो है यहाँ पे प्रोडक्शन करते हैं और यही जो है फैक्टर प्राइस लेते हैं। इसके अलावा अगर हमारी जो है एम आर पी ज़्यादा होती है और एम एफ सी जो है वो कम होती है तो वहाँ पे क्या होगा, ज़्यादा जो है फैक्टर एम्प्लॉयड होंगे। अब देखिए एम आर पी ऊपर क्या है, ज़्यादा है, एम आर पी जब ज़्यादा थी तो हम क्या थे और ज़्यादा जो है यहाँ पे रोज़गार को बढ़ा सकते थे, ठीक है, एम्प्लॉयमेंट को बढ़ा सकते थे। लेकिन जब नीचे आते हैं तो उस टाइम क्या है कि हमें कम रोज़गार, कम जो है एम्प्लॉयमेंट या कम रोज़गार जो है वो मिल पाता है। तो सिर्फ ई पॉइंट ही ऐसा है जिस पे हम M R P is equal to F C की कंडीशन में होते हैं और इक्विलिब्रियम की कंडीशन में होते हैं। तो ये था हमारा mainly marginal productivity theory of distribution, जिसमें मेन कंडीशन सिर्फ यही है कि जहाँ पे हमारे MRP यानी कि मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्टिविटी हमारे जो है फैक्टर प्राइस या फिर हम कह सकते हैं कि वेज रेट के इक्वल हो, वह वहीं पे हम जो है इक्विलिब्रियम की कंडीशन में होते हैं और वहीं पे हमारे फैक्टर का डिसीजन जो है हो जाता है। और या फिर हम कह सकते हैं कि हमारी जो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन होती है उसको उसकी मार्जिनल प्रोडक्टिविटी के अकॉर्डिंग ही यहाँ पे रिवॉर्ड दिया जाएगा, उसके अकॉर्डिंग ही उसको प्राइस दिए जाएंगे, उसको फैक्टर प्राइस दिए जाएंगे, वो वहाँ पे इक्विलिब्रियम की कंडीशन में होगा। Thank you. अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।